भाषाई अल्पसंख्यक वर्गों के लिए विशेष अधिकारी, Special Officer for Linguistic Minorities. संवैधानिक उपबंध क्या है इनके लिए? तो मूल रूप में भारत के संविधान में भाषाई अल्पसंख्यक वर्गों के लिए विशेष अधिकारी के संबंध में कोई प्रावधान नहीं है। बाद में राज्य पुनर्गठन आयोग उन्नीस सौ तिरपन से पचपन ने इस संबंध में सिफारिश की थी। उन्नीस सौ छप्पन के सातवें संविधान संशोधन अधिनियम के अनुसार संविधान के भाग सत्रह में अनुच्छेद 350 ख जोड़ा गया था। तो सातवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन, सातवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के द्वारा भाग सत्रह में अनुच्छेद 350 ख जोड़ा गया। ऐसे ही नवासीवां संविधान संशोधन अधिनियम 2003 के द्वारा अनुच्छेद 338 में जोड़ा गया था संशोधन करके अनुच्छेद 338 क। ऐसे ही सातवां संविधान संशोधन अधिनियम 1956 के द्वारा जोड़ा गया था भाग सत्रह में, भाग सत्रह में जोड़ा गया था अनुच्छेद 350 ख, अनुच्छेद 350 ख। और अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति आयोग जो अलग-अलग आयोग हैं दोनों के लिए, National Commission for SCs and National Commission for STs, ये भाग सोलह में इसकी बात की गई है, भाग सोलह में। और भाग चौदह में बात की गई है सेवाओं के बारे में। सेवा वाला जो है वो अनुच्छेद 315 से लेकर के तीन सौ तेईस तक बातें बताई गई हैं। तो अनुच्छेद 350 ख जो है, जो कि भाग सत्रह से संबंधित है, इसमें क्या उपबंध है? तो भाषाई अल्पसंख्यक वर्गों के लिए एक विशेष अधिकारी होगा जिसे राष्ट्रपति नियुक्त करेगा। विशेष अधिकारी का यह कर्तव्य होगा कि वह संविधान के अधीन भाषाई अल्पसंख्यक वर्गों के लिए उपबंधित रक्षोपायों से संबंधित सभी विषयों का अन्वेषण करेगा। वह राष्ट्रपति को ऐसे सभी मामलों की रिपोर्ट करेगा जिनमें राष्ट्रपति प्रत्यक्ष रूप से हस्तक्षेप कर सकता है। राष्ट्रपति ऐसे सभी प्रतिवेदनों को संसद के प्रत्येक सदन के समक्ष रखवाएगा और संबंधित राज्यों की सरकारों को भिजवाएगा। यहाँ यह ध्यान देने योग्य तथ्य है कि संविधान भाषाई अल्पसंख्यक वर्गों के लिए विशेष अधिकारी की योग्यता, सेवा शर्तें, कार्यकाल, वेतन, भत्ते आदि के संबंध में कोई उल्लेख नहीं करता है।
भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए आयुक्त संविधान के अनुच्छेद 350 ख के अनुसार उन्नीस सौ सत्तावन में भाषाई अल्पसंख्यक के लिए विशेष अधिकारी के कार्यालय की स्थापना की गई। इस अधिकारी को भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए आयुक्त कमिश्नर का पद नाम दिया गया। इस आयुक्त का मुख्यालय इलाहाबाद, उत्तर प्रदेश में है तथा बेलगाम, कर्नाटक, चेन्नई, कोलकाता में इसके तीन क्षेत्रीय कार्यालय हैं। तो भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए जो अधिकारी हैं, आयुक्त, कमिश्नर, उसका जो मुख्यालय है वो इलाहाबाद के उत्तर प्रदेश में है और तीन है क्षेत्रीय कार्यालय, एक बेलगाम, चेन्नई, कोलकाता। तो उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद में इसका मुख्यालय है। किसका? भाषाई अल्पसंख्यक वर्गों के लिए जो विशेष अधिकारी हैं उनका मुख्यालय है इलाहाबाद में। लेकिन तीन क्षेत्रीय कार्यालय हैं, एक कर्नाटक के बेलगाम में, तमिलनाडु के चेन्नई में, पश्चिम बंगाल के कोलकाता में। प्रत्येक क्षेत्रीय कार्यालय का प्रमुख उप आयुक्त असिस्टेंट कमिश्नर होता है। मुख्यालय में आयुक्त को उसके कार्यों में सहायता देने के लिए एक उपायुक्त एवं एक सहायक आयुक्त होते हैं। आयुक्त इस संदर्भ में राज्य सरकारों के साथ समन्वय स्थापित करता है। केंद्रीय स्तर पर आयुक्त अल्पसंख्यक मामलों के मंत्रालय के अधीन कार्य करता है। आयुक्त अपने कार्यों का वार्षिक प्रतिवेदन अल्पसंख्यक मामलों के मंत्रालय के माध्यम से राष्ट्रपति को प्रेषित करता है। आयुक्त की भूमिका। आयुक्त भाषाई अल्पसंख्यकों की सुरक्षा के लिए संवैधानिक एवं राष्ट्रीय स्तर पर स्वीकृत योजनाओं को लागू नहीं होने से उपजी शिकायतों संबंधी उन सभी मामलों को हाथ में लेता है, जो कि उनके संज्ञान के भाषाई अल्पसंख्यक व्यक्तियों, समूहों, संघों अथवा संगठनों द्वारा लाए जाते हैं, जो राज्य सरकारों तथा संघीय क्षेत्रों के प्रशासन के उच्चतम राजनीतिक एवं प्रशासनिक स्तरों से संबंधित होते हैं। आयुक्त ऐसे मामलों में निदानात्मक कार्यवाहियों की अनुशंसा करता है। भाषाई अल्पसंख्यक समूहों की सुरक्षा और संरक्षण के लिए अल्पसंख्यक मामलों के मंत्रालय ने राज्य सरकारों या संघीय क्षेत्रों से अनुरोध किया है कि वे भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए की गई संवैधानिक सुरक्षा का प्रचार करें तथा इसके लिए प्रशासनिक कार्यवाही करें। राज्य सरकारों और संघीय क्षेत्रों के प्रशासकों से कहा गया है कि वे संबंधित योजनाओं को लागू करने को प्राथमिकता दें। आयुक्त ने भाषाई अल्पसंख्यकों की भाषा एवं संस्कृति को संरक्षित करने के सरकारी उपायों को नया आवेग देने के लिए दस सूत्री कार्यक्रम की भी शुरुआत की है।
इसका दृष्टि क्या है और लक्ष्य क्या है? आयुक्त की दृष्टि एवं लक्ष्य निम्नवत है। दृष्टि, भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए संवैधानिक सुरक्षा को प्रभावी तरीके से लागू करने के लिए कार्यान्वयन तंत्र को मजबूत और सक्षम बनाने और इस प्रकार अल्पसंख्यक भाषाएँ बोलने वालों को समावेशी और समेकित विकास के लिए उन्हें समान अवसर प्रदान करना, यह दृष्टि। और लक्ष्य क्या है? यह सुनिश्चित करना कि सभी राज्य या संघीय क्षेत्र भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए संवैधानिक सुरक्षा तथा राष्ट्रीय सहमति प्राप्त सुरक्षा योजनाओं का प्रभावी कार्यान्वयन करके उनके समावेशी विकास के लिए उन्हें समान अवसर उपलब्ध कराएँगे। इसके कार्य और उद्देश्य क्या है? तो निम्नलिखित हैं। कार्य क्या है? तो भाषाई अल्पसंख्यकों को प्रदान की गई सुरक्षा से संबंधित सभी मामलों का अनुसंधान, भाषाई अल्पसंख्यकों को प्रदान की गई संवैधानिक तथा राष्ट्रीय सहमति प्राप्त सुरक्षा के कार्यान्वयन की स्थिति पर भारत के राष्ट्रपति को प्रतिवेदन देना, सुरक्षाओं के कार्यान्वयन को प्रश्नावलियों, दौरों, सम्मेलनों, संगोष्ठियों, बैठकों तथा समीक्षा प्रक्रिया आदि के माध्यम से अनुश्रवण करना। उद्देश्य क्या है? समावेशी विकास तथा राष्ट्रीय अखंडता के लिए भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए समान अवसर उपलब्ध कराना। 350 ख में है ये बात। और भाग है, भाग है, भाग है सत्रह, भाग सत्रह अनुच्छेद 350 ख, ये संबंधित है भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए राष्ट्रीय आयोग से, और इसको जोड़ा गया था सातवें संविधान संशोधन अधिनियम 1956 के द्वारा। दूसरा, भाषाई अल्पसंख्यकों के बीच उनको उपलब्ध सुरक्षा के संबंध में जागरूकता पैदा करना। भाषाई अल्पसंख्यकों को संविधान में प्राप्त सुरक्षा तथा अन्य सुरक्षाओं जिन पर राज्यों, संघीय क्षेत्रों की सहमति है, के प्रभावी कार्यान्वयन को सुनिश्चित करना। भाषाई अल्पसंख्यकों की सुरक्षा से संबंधित शिकायतों का निवारण करना। भाषाई अल्पसंख्यक लोगों का वह समूह है, भाषाई अल्पसंख्यक लोगों का वह समूह है जिनकी मातृभाषा राज्य की सबसे प्रमुख भाषा या राज्य के किसी एक भाग की सबसे प्रमुख भाषा से अलग हो। इस प्रकार भाषाई अल्पसंख्यकों का निर्धारण राज्यानुसार किया जाता है। भाग सत्रह में राजभाषा का उल्लेख किया गया है तथा इसमें कुल चार अध्याय हैं। अनुच्छेद 350 ख, जिसका नाम विशेष निदेश है।
तो भाग सत्रह जो है, उस भाग का नाम है राजभाषा। इसमें कुल चार अध्याय हैं 350 ख इसी में से एक है। भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए संवैधानिक संरक्षणों की व्याख्या बाद में पृथक अध्याय इकसठ में की गई है। मतलब लक्ष्मीकांत के अध्याय इकसठ में की गई है। और अभी तक देखा जाए तो पचास से ज़्यादा रिपोर्टें या प्रतिवेदन भारत सरकार को दिया जा चुका है, राष्ट्रपति जी को दिया जा चुका है।